महात्मा गांधी सेतू पटना की ओर से हाजिपूर जाते समय ये महात्मा गांधी सेतू ब्रीज का नजारा शाम का समय वन बे चालू है और अभी एक बे बंद है हमारी संस्था स्वरांजली सिवा संस्थान ट्रस्ट के माध्यम से लगातार यूट्यूब चैनल के माध्यम से लगातार आपको जनकारियां दिखाई जाती है फिलाल किस पूल की क्या दशा है नए सिरे से इस पूल का निर्बान किया गया है जिसमें लाखो टन लोहे लगाए गया है देख सकते हैं आईसे निर्बान किया गया है यह महात्मा गांधी से तो पूल है जिसका एक छोर जिला बैशाली में है तो दूसरा छोर जिला पटना में है गंगा नदी पर बना पूल है, पहले इसका अस्थान, लंबाई में इसका अस्थान अपने देश में था, लेकिन फिलहाल बिहार में ही भागवपुर शेत्र में 10 किलो में लंबा पूल बन रहा है, उसके बन जाने से, चालू हो जाने से, इसका अस्थान पीछे हो जाएगा, पहले इस पूल का भी अस्थान था, बीच में पूल काफी जरजर हो गया था फिलाल देख सकते हैं बर्दवान समय में वन वे जो चालू किया गया है एक गंगा नदी पर बना पूल है और गंगा नदी में पानी काफी कम है देख सकते हैं इसकी लंबाई लगवक 6 किलोमीटर है यह महात्मा गाने शेतु है उत्तर बिहार से बिहार की राजधानी पटना को जोड़ने वाला एक मात्र पूल जो सुंदर ही नहीं सुंदर तम है काफी सुंदर है और 24 घंटे जिस पर काम चलता रहता है जो स्ब्सक्वां आपस्वार देख स्वंदर पन्सटर मीजर जवारे हो जबाई देख रहता है